तो आज हम इसके question answer शुरू करेंगे question 1 और question 2 करेंगे question 1 है you have probably noticed that the people in Kalpattu are engaged in a variety of non-form work at least 5 of these अपने शायद से notice कि होगा ध्यान दिया होगा जो कलpattu जो हमने पढ़ा था कलpattu गाओं के बारे में बच्चों पढ़ा था कि इसमें लोग non-form work में engaged है non-form work होते हैं जो जमीन के अलावा जमीन में जैसे जमीन में खेती करना या फसल काटना फसल बीज बोना उसके अलावा बाकि जो काम में engaged थे वो पांच काम बताए लिस्ट 555 उसमें से पांच काम बताए जो non-form work है जिसमें काम के लोग अंगेज़ थे वो कौन-कौन से हैं making baskets पहला काम में making baskets वो क्या करते थे टोक्रया बनाते थे दूसरा है making utensils बरतन बनाते थे making pots मिट्टी के बरतन बनाते थे making bricks इंटे बनाते थे और पांच के making blood cards जो लकड़ी गाड़ी होती है गोड़ा गाड़ी तीसे बोलते हैं वो बनाते थे हैं question 2 is list the different types of people you read about in Kalpattu आपने इस जो Kalpattu गाउं जो हमने chapter में Kalpattu गाउं पढ़ा था उसमें अपने मुक्तलिफ कस्म के लोगों को लोगों के बारे में पढ़ा था who depend on farming जो की खेती पर depend थे जिनका सारा दारों मरदार किस पे था खेती खेत पर ही था who is the poorest among them and why? उनमें से सबसे ज़्यादा गरीब कोन है और क्यों? हमने 65 क्या बच्छों के दब बिग फार्मर, small farmers and landless farmers depend on farmer farming जो हम चैप्टर हम पढ़ा था एक तो बड़े जमींदार पढ़ा था चोटे जमींदार पढ़ा था और वो चोटे किसान पढ़ा था या बड़े कि किसान पढ़ा था और landless farmers और वो किसान जिनके पास जमीन नहीं थे जो कि इस पर dependent farming के ऊपर ही dependent जो कि farming के ऊपर ही dependent जो कि फार्मिंदार लेंडलेस farmers are the poorest among them to landless farmers है जिनके पास कोई जमीन नहीं है वो उनमें से सबसे ज्यादा गरीब होते हैं क्योंकि वो गरीब इसलिए होत है जिनके पास जमीन नहीं होते है उनकी सानों को दूसरों की जमीनों पर dependent रहना पड़ता है moreover the way which वो क्या करते हैं दूसरों की जमीन पर जमीन दारी या खेति या फासल दूसरे की जमीनों पर मजदूरी करके अपना विजारा करते हैं और वो सबसे ज्यादा गरीब होते moreover the wages are very low for such people और जी यह लोग होते हैं जो दूसरों के खेतों में जाक के काम करते हैं मुझदूरी करते हैं उनको जो दिहाड़ी मिलते हैं वो बहुत ही कम होती है इसलिए वो सबसे ज़्यादा गरीब होता है तो आज हम बच्चों यही question number one और question two ही करेंगे थेंक यू बच्चों